हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। इन्फिनिक्स ने दोस्तों इंडिया के अंदर बिल्कुल धमाली मचा दिया। पहले तो दोस्तों इन्फिनिक्स का नोट 30 लॉन्च हुआ जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर बन गया और ये स्मार्टफोन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया। पर्सनली मुझे भी बहुत बढ़िया लगता है क्योंकि काफ़ी बढ़िया प्राइस के अंदर जो है बहुत ही बढ़िया फीचर्स इसके अंदर मिलते हैं। सोलह हज़ार इसका प्राइस है, लेकिन इससे चार हज़ार रुपये महंगा दोस्तों एक और स्मार्टफोन इन्फिनिक्स ने लॉन्च कर दिया इंडिया के अंदर, gt 10 pro, जो आपको मिलता है बीस हज़ार का। तो इन दोनों फ़ोन्स के अंदर जो है दोस्तों चार हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि एक बहुत बढ़िया स्मार्टफोन नोट 30 होने के बाद भी gt 10 pro जो है आपको क्यों खरीदना चाहिए, दोनों के अंदर आपको कितना फ़र्क मिलता है, कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बढ़िया रहेगा। तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। चलिए जल्दी से बात करते हैं दोस्तों, सबसे पहले बॉक्स के कंटेंट्स आपको क्या क्या मिलते हैं इसके साथ जब आप खर्च करते हैं दोस्तों सोलह हज़ार और बीस हज़ार। तो दोस्तों सबसे पहले नोट 30 के बॉक्स में देख लेते हैं सोलह हज़ार में आपको क्या क्या दिया गया है। बाकी बॉक्स तो इसका जो है ग्रीन कलर में कुछ इस तरीके से आपको मिलता है। तो सबसे पहले मिल जाता है हमें फ़ोन एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक इसका हम अभी देखेंगे। तो सबसे पहले तो हमें यूजर मैनुअल मिल जाते हैं इसके बाद फ़ोन के बाद, और इसके बाद जो एक टेम्पर्ड ग्लास दिया गया है बॉक्स में, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। टेम्पर्ड ग्लास बॉक्स में मिल जाता है, ये चीज़ काफ़ी अच्छी मिलती है आपको। एक मिल जाता है दोस्तों कवर जो आपको हार्ड प्लास्टिक टाइप का मिलता है, और यहाँ पे JBL की भी ब्रांडिंग आपको नीचे की तरफ दी गई है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। बॉक्स के कंटेंट्स क्वालिटी में काफ़ी अच्छे मिलते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको ये टाइप सी केबल दी गई है, केबल की क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, तो इस चीज़ में ये फोन जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर में चार्जर, जो कि एक फोर्टी फाइव what का चार्जर है। तो चार्जर आपको दोस्तों फास्ट मिलता है पैंतालीस वाट का, तो ये चीज़ आपको बढ़िया मिलती है। तो बॉक्स के जो कंटेंट्स है दोस्तों नोट 30 के साथ तो आपको काफ़ी बढ़िया ही मिलते हैं, क्योंकि चार्जर भी काफ़ी फास्ट है, कवर भी बढ़िया क्वालिटी में और टाइप सी केबल भी है, तो ये चीज़ें तो दोस्तों बॉक्स में बहुत बढ़िया है नोट 30 के साथ। चलिए देखते हैं, अगर आप जो है चार हज़ार रुपये और ज़्यादा खर्च करते हैं तो आपको जो है दूसरी तरफ gt 10 pro के साथ क्या क्या मिलता है और इसके अंदर जो है फ़र्क कितना है। तो दोस्तों gt 10 pro का जो है बॉक्स कुछ इस तरीके से ओपन होता है। ये गेमिंग स्मार्टफोन है तो इसका बॉक्स भी बिल्कुल अलग ही है। इसके बॉक्स में भी आपको सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिल जाता है अनबॉक्स करते ही, जिसमें अंदर की तरफ आपको इसके कुछ यूजर मैनुअल और एक सिम इजेक्टर टूल मिलता है। उसी तरीके से एक मिल जाता है कवर, लेकिन ये सॉफ्ट फिनिश में है, तो कवर की क्वालिटी आपको जो है नोट 30 के साथ ज़्यादा बढ़िया मिलती है। बाकी जो है दोस्तों दोनों के साथ आपको ट्रांसपेरेंट टाइप के कवर मिलते हैं। ये आपको कुछ इस तरीके से फिनिश में मिल जाता है, टीपीयू केस और उसके साथ हार्ड प्लास्टिक टाइप का मिलता है। टेम्पर्ड ग्लास दोस्तों इसके साथ भी दिया गया है, तो ये चीज़ काफी बढ़िया है। gt 10 pro के साथ भी आपको टेम्पर्ड ग्लास मिल जाता है। इसके बाद मिलता है फोन एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको जो एक टाइप सी केबल मिल जाती है, लेकिन केबल जो है ये थोड़ी आपको डिफरेंट दी गई है। इसमें फ़र्क ये है दोस्तों, ये केबल जो है नॉर्मल केबल की तरह ऐसी नहीं है, सीधी सी आपको टेढ़ी मिलती है। मतलब गेमिंग में जब आप फ़ोन को ऐसा पकड़ेंगे तो चार्जिंग पे लगा के भी जो आपको दिक्कत कम होगी इसमें। तो कुछ इस तरीके से चार्जिंग के टाइम पे भी फ़ोन को आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हालांकि मैं आपसे रिकमेंड करूंगा पहले प्रॉपर चार्ज कर लो ना और उसके बाद ही यूज़ करना, तो ज़्यादा बेटर रहेगा। लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि एक फोर्टी फाइव what का चार्जर है। तो चार्जर इसके साथ भी आपको बिल्कुल सेम दिया गया है। दोनों के साथ जो आपको बॉक्स के कंटेंट्स मिलते हैं दोनों के साथ सेम मिल जाते हैं, बस एक जो है ये केबल का फ़र्क है, इसकी आपको कुछ इस तरीके से मिलती है अलग पैटर्न में और उसके साथ नॉर्मल टाइप की मिलती है। हालांकि दोनों के साथ टाइप सी केबल है, क्वालिटी दोनों में बढ़िया है, तो ज़्यादा खास फ़र्क आपको बॉक्स के कंटेंट्स में देखने को नहीं मिलता इस चीज़ में। तो दोस्तों तो इस चीज़ में तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको एक जैसे ही मिलते हैं। बॉक्स के कंटेंट्स दोनों के साथ सिमिलर टाइप के दिए गए हैं, थोड़ी सी केबल का फ़र्क है।
लेकिन इस चीज़ में जो है नोट थर्टी बढ़िया है, वो ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि चार हज़ार रुपये आपके बच भी रहे हैं। और दोस्तों बॉक्स के कंटेंट्स आपको नोट थर्टी की तरह जो है, नोट थर्टी के अंदर जो है आपको जी टी टेन प्रो की तरह मिल जाते हैं। अगर चार्जर में फ़र्क होता दोनों के अंदर तो, तो थोड़ा सा जस्टिफाइड होता, तो इस चीज़ में तो ज़्यादा बढ़िया नोट थर्टी है। अगर जी टी टेन प्रो के साथ चार्जर और ज़्यादा फास्ट होता तो दोस्तों वो थोड़ा और बेटर हो जाता, लेकिन इस चीज़ में दोस्तों नोट थर्टी बढ़िया है। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में, देखते हैं डिज़ाइन किसमें ज़्यादा अच्छा है। अब दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको डिज़ाइन बहुत कमाल तो मिलता है। नोट थर्टी का जो है डिज़ाइन कुछ इस तरीके से आपको मिलता है, बहुत ज़्यादा ग्लॉसी फिनिश में, जो बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। लेकिन जी टी टेन प्रो का जो डिज़ाइन है वो कुछ अलग ही नेक्स्ट लेवल आपको मिलता है। इसके अंदर आपको जो है पैटर्न बहुत ही ज़्यादा कमाल का दिया गया है। तो लुक वाइज जो दोस्तों डिज़ाइन है वो दोनों के अंदर बढ़िया तो मिलता है, लेकिन जी टी टेन प्रो के अंदर आपको जो है कुछ इस तरीके से आपको जो दोस्तों पैटर्न मिलता है जी टी टेन प्रो का, ये और भी ज़्यादा इसके डिज़ाइन को यूनिक बनाता है और बहुत ज़्यादा कमाल का लगता है। ये फ्यूचरिस्टिक टाइप का लगता है और ये थोड़ा आपको कॉमन टाइप का पैटर्न मिलता है, जैसा आपको और दूसरे स्मार्टफोन्स में भी देखने को मिलता है। तो डिज़ाइन को लेकर दोस्तों ज़्यादा बढ़िया तो वैसे जी टी टेन प्रो है और इसके अंदर आपको जो है एल ई डी इंडिकेटर भी मिल जाता है फ्लैश लाइट के पास, तो चार्जिंग पर आप लगाएंगे और दोस्तों फ़ोन के अंदर आपको जो है इनकमिंग कॉल की और भी नोटिफिकेशन वगैरह इसी के अंदर आपको जो है इसी के अंदर आपको एल ई डी में देखने को मिल जाएगी दोस्तों। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है, तो काफ़ी फ्यूचरिस्टिक लगता है ये। बाकी दोस्तों इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी भी बढ़िया दी गई है। थोड़ा सा जो है आपको दोस्तों जी टी टेन प्रो एक चीज़ में और बेटर मिल जाता है, इसका जो बैक पैनल है ना ये कलर चेंजिंग है। ये जितने भी आपको इसमें पैटर्न दिए गए हैं ये आपको कलर चेंजिंग टाइप के देखने को मिलते हैं, मतलब यूवी लाइट के अंदर जो है और सनलाइट के अंदर जो है इसका कलर जो है यहाँ पे पार्टिकल्स के अंदर चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों डिज़ाइन जो है थोड़ा सा नथिंग फ़ोन टाइप का जो है फील होता है, उसी से इंस्पायर्ड है। बाकी दोस्तों लुक वाइज तो डिज़ाइन इस बजट के अंदर बहुत ही कमाल का है जी टी टेन प्रो का। आपको इन दोनों में डिज़ाइन किसका ज़्यादा अच्छा लग रहा है दोस्तों, इन्फिनिक्स के नोट थर्टी का या फिर इन्फिनिक्स के जी टी टेन प्रो का, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे नो डाउट इन दोनों के डिज़ाइन के कंपैरिजन में G T ten pro winner है। चलिए दोस्तों दोनों को ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों के अंदर आपको जो डिस्प्ले की क्वालिटी मिलती है वो किसके अंदर ज़्यादा बढ़िया मिलती है। हालांकि दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको 6.7 इंचज़ की साढ़े छः इंच के आसपास जो है और उससे थोड़ी बड़ी ही एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, तो इस चीज़ में दोनों बहुत ज़्यादा कमाल के हैं। और ऑन हो चुका है दोस्तों हमारा पहले जी टी टेन प्रो, ये काफ़ी फास्ट रहा दोस्तों ऑन होने में। अब दोस्तों इन दोनों के अंदर आपको जो डिस्प्ले की क्वालिटी दी गई है एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, तो इस चीज़ में दोनों ही बहुत ज़्यादा कमाल के हैं। डिस्प्ले की क्वालिटी में तो काफ़ी बढ़िया है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों में थोड़ा सा जो बड़ा फील होता है वो नोट थर्टी फील होता है। ये जी टी टेन प्रो जो है ये साइज़ में थोड़ा सा आपको कॉम्पैक्ट मिलता है और लाइट वेट भी ज़्यादा ही है, तो ये चीज़ ज़्यादा बढ़िया है। दोनों ही के अंदर आपको डिस्प्ले में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर काफ़ी कमाल की मिलती है। स्मूथनेस आपको दोनों ही के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। तो जब जब दोस्तों दोनों के अंदर आप जो है गेमिंग करते हैं तो इन दोनों ही के अंदर आपको जो एक्सपीरियंस मिलता है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ मिल जाता है। तो इस चीज़ में दोनों ही स्मार्टफोन्स बहुत ज़्यादा बढ़िया है। रिफ्रेश रेट ज़्यादा होने की वजह से एक्सपीरियंस बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो जाता है दोस्तों दोनों स्मार्टफोन्स को यूज़ करने का। इसके अलावा डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है दोनों में पंच होल कैमरे वाला तो मिलता है, लेकिन जी टी टेन प्रो के अंदर आपको जो है दोस्तों ये चीज़ और ज़्यादा बेटर मिलती है कि इसके जो पंच होल कैमरे का साइज़ है वो और ज़्यादा छोटा है।
एजिस बेजल्स दोनों के अंदर आपको काफ़ी कम मिलते हैं, लेकिन जो है आपको कलर्स वगैरह की थोड़ी सी जो ब्राइटनेस है वो और हल्की सी बेटर फील होती है दोस्तों जी टी टेन प्रो के अंदर। तो क्वालिटी का जो है थोड़ा सा फ़र्क आपको देखने को मिलता ही है, ज़्यादा बेटर आपको ये मिल जाता है। हालांकि डिस्प्ले की क्वालिटी जो है नोट थर्टी के अंदर भी बहुत कमाल की है, लेकिन एक ही चूज़ करना हो तो दोस्तों जी टी टेन प्रो के अंदर आपको कलर्स वगैरह थोड़े और बेटर मिलते हैं। बाकी लेफ्ट साइड पर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दोनों में सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं आप। दोनों ही स्मार्टफोन्स फाइव जी हैं। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है, टाइप सी पोर्ट है दोनों में। राइट साइड पर आप देखेंगे तो यहाँ पे वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स दिए गए हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको नोट थर्टी में तो साइड में मिलता है पावर के बटन के अंदर, लेकिन दोस्तों जी टी टेन प्रो में आपको डिस्प्ले के अंदर दिया गया है, तो ये चीज़ ज़्यादा बढ़िया है इसमें। ऊपर की साइड से दोस्तों दोनों को आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाता है और जो है दोस्तों जी टी टेन प्रो में आपको नॉइस कैंसलेशन माइक भी दिया गया है यहाँ पे। बाकी जे बी एल के साउंड की सपोर्ट आपको मिलता है दोस्तों नोट थर्टी में, तो ये चीज़ जो है इसमें और ज़्यादा बेटर है। बात करें दोस्तों रैम और स्टोरेज को लेकर तो देखिए नोट थर्टी के अंदर आपको दी गई है आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन G B internal storage, eight G B two fifty six G B आपको नोट थर्टी मिल जाता है दोस्तों सोलह हज़ार में, और बीस हज़ार में जी टी टेन प्रो के अंदर भी आपको दी गई है आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल स्टोरेज, तो इसके अंदर भी आपको एट जी बी रैम मिलती है, two fifty six G B internal storage, तो इस चीज़ में तो दोनों सेम है। बाकी दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है बैटरी दी गई है वो मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाएगा, इस चीज़ में दोनों बढ़िया है। और सिक्सटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट पर आप यूज़ करेंगे तो बैटरी बैकअप थोड़ा आपको और बेटर मिल जाएगा। बाकी दोस्तों चार्जर भी दोनों के साथ आपको सेम सा ही मिलता है, पैंतालीस वाट का, तो इस चीज़ में भी दोनों सेम मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो प्रोसेसर दिया गया है उसके अंदर काफ़ी बड़ा फर्क है। मीडियाटेक का दोस्तों डायमेंसिटी सिक्स जीरो फाइव जीरो processor दिया गया है नोट थर्टी में, और दूसरी तरफ जी टी टेन प्रो के अंदर आपको जो है दोस्तों मिल जाता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी एट जीरो फाइव जीरो। अब इन दोनों के अंदर आपको जो परफॉर्मेंस का फर्क मिलता है वो बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है दोस्तों। यह वैसा आपको नोट थर्टी जो है काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन मिलता है, परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है, लेकिन जी टी टेन प्रो तो दोस्तों आपको बिल्कुल ही सुपर फास्ट मिलता है इस बजट के अंदर। और बीस हज़ार में जो है दोस्तों और जितने भी स्मार्टफोन्स आपको मिलते हैं उनसे बढ़िया परफॉर्मेंस आपको जो है जी टी टेन प्रो के अंदर देखने को मिलती है। सात लाख के आसपास जो है इसका एंटुटू स्कोर्स आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों परफॉर्मेंस अगर आपको बढ़िया चाहिए ना, गेमिंग वगैरह आपको ज़्यादा करनी है, मल्टीटास्किंग ज़्यादा करनी है, तो टेन प्रो जो है दोस्तों जी टी टेन प्रो ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है गेमिंग के अंदर भी और दोस्तों नॉर्मल यूज़ के अंदर भी, रेगुलर यूज़ के अंदर भी आपको परफॉर्मेंस इसमें बहुत ही बढ़िया मिल जाएगी। इन दोनों फ़ोन्स के अंदर लाइट वेट जो ज़्यादा फील होता है वो भी जी टी टेन प्रो है, तो इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है। तो परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों टेन प्रो आपको बहुत ही कमाल का मिलता है। अगर आपको गेम वगैरह ज़्यादा खेलने हैं तो ये फ़ोन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट रहेगा, ये चीज़ आपको बहुत ही कमाल की मिलती है इसमें। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको जो है बैक साइड पर मेन कैमरा दिया गया है वन जीरो एट एम पी। अगर आपको जो है परफॉर्मेंस कैमरे की बढ़िया चाहिए तो रेट के हिसाब से मुझे दोनों ही स्मार्टफोन्स कैमरे को लेकर नॉर्मल लगे। अगर आपको जो है दोस्तों इन दोनों में से एक ही चूज़ करना हो तो कम बजट के अंदर नोट थर्टी ज़्यादा अच्छा है, पैसे भी आपके बच जाएंगे, नॉर्मल परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगी, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। तो बढ़िया परफॉर्मेंस के लिए कैमरे की आप जो है नोट थर्टी खरीद सकते हैं, आपके पैसे भी बच जाएंगे, ये काफ़ी अच्छा रहेगा। और अगर आपको कैमरे की वजह से ही स्मार्टफोन खरीदना है तो दोस्तों मैं आपसे कहूँगा इस बजट में आपको और दूसरे स्मार्टफोन्स भी देखने को मिल जाते हैं इन्फिनिक्स के, उनका ज़रूर चेकआउट करिएगा, चैनल के अंदर काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों के अंदर, नोट 30 और gt 10 pro में। चलिए बात करते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, अगर आपको डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो gt 10 pro बहुत ज़्यादा कमाल का, ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अंदर आपको कलर चेंजिंग बैक पैनल भी मिल जाता है, एलईडी लाइट भी मिल जाती है फ्लैश लाइट के पास, तो ये चीज़ बहुत कमाल की है, बढ़िया डिज़ाइन के लिए आप इसे खरीदिएगा। लाइट वेट भी ज़्यादा है तो ये चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फ़ोन हैवी होता है तो कई बार दिक्कत हो जाती है। अब आईफोन 14 प्रो मैक्स भी अगर आप खरीदेंगे ना, इतना ज़्यादा हैवी लगता है कई बार, तो कवर लगा के और भी हैवी हो जाता है। तो चाहे कितना ही महंगा स्मार्टफोन हो दोस्तों, अगर हैवी हो तो आपको दिक्कत होगी होगी। तो वो चीज़ जो इसमें काफ़ी कमाल की मिलती है दोस्तों, ये चीज़ मुझे इसमें पर्सनली बहुत बढ़िया लगी, लाइट वेट है। दूसरा, अगर आपको दोस्तों बैटरी बढ़िया चाहिए तो दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। डिस्प्ले की क्वालिटी भी दोनों के अंदर आपको बढ़िया मिल जाती है, लेकिन थोड़ा बेटर आपको gt 10 pro मिलता है। ब्राइटनेस जो है इसकी थोड़ी और ज़्यादा बेटर है और इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है, तो ये चीज़ ज़्यादा कमाल की है। चार्जर तो सेम मिलता है, टाइप सी केबल दोनों के साथ है, कैमरे की परफॉर्मेंस नॉर्मल मिल जाती है। तो मतलब सारी खूबी आपको जो है दोनों के अंदर सेम टाइप की दी गई है, दोनों काफ़ी ज़्यादा कमाल के हैं। लेकिन अगर आपको दोस्तों परफॉर्मेंस की वजह से और बढ़िया डिज़ाइन लाइट वेट फ़ोन खरीदना है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको चाहिए, तो ये चार पाँच खूबियाँ ऐसी हैं जो gt 10 pro के अंदर ज़्यादा बढ़िया मिलती है। एलईडी लाइट भी मिल जाती है बैक पैनल पर और कलर चेंजिंग बैक पैनल भी है इसका। तो ज़्यादातर खूबियाँ जो है चार पाँच चीज़ें आपको और बेटर मिलती हैं 10 प्रो के अंदर, इस वजह से ये और ज़्यादा बेटर बन जाता है। तो अगर आप जो है दोस्तों चार हज़ार ज़्यादा खर्च कर सकते हैं, आपको इन्फिनिक्स का कोई सा परचेस करना है, तो मैं इन दोनों में से आपसे कहूँगा आप gt 10 pro खरीदिएगा, ये आपके लिए और कमाल का रहेगा। परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है इसमें, गेमिंग के लिए भी बहुत बढ़िया, और नॉर्मल यूज़र अगर नॉर्मल यूज़र अगर आप हैं तब भी आपको परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया मिल जाएगी इसमें, तो ये आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके दोस्तों आपको दोनों में अच्छा कौन सा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोज़ भी आप तक पहुँचती रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करिएगा व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। चलिए मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।